दोस्तो मैं हूँ आर्ती स्वागत है आपका मेरी किचन में रादे रादे सभी को आज हम बहुती बड़ी नाष्टा बना के तियार करेंगे और सिरफ घर के समान से जिसे खाके आपका चोरी समोसा सब कुछ भूल जाएंगे इसके लिए हमने चार उबलेवे आलू ली है और हम फोक की मदद से मैश करेंगे आपके बस मैश है तो इससे मैश करेंगे लेकिन फोक से बहुत अच्छा मैश हो जाता है क्योंकि हमें आलों में बिल्कुल भी गुठली नहीं चाहिए गुठली होगी तो नाष्टा इतना टैम्टिंग सा और सुन्दर नहीं लगेगा और बीच में से फटने का भी वह रहता है तो इसलिए गुठली ना हो फोक से आप अच्छे से मैश करिएगा इसे नाष्टा ऐसा हो इस गर्मी में कि जटपट बनके तयार हो जाए सब को बहुत पसंदा है यह वैसा ही नाष्टा है तो चलिए यह अच्छे से मैश हो गया है इ मैंने एक निबू का रस ली है निबू का रस जरूर डालिएगा और ना हो तो आप अमचूर पोडर डाल सकते हैं और इसमें मैंने डाली है आधा चमच करश करके अजवाइन आधा चमच ही हम इसमें डालेंगे चिली फ्लैक्स यानि कुटीवी लाल मिर्च नाष्टा जब क्रिस्पी बनेगा उपर से क्रिस्पी और अंदर से एक दम सॉफ्ट बनके तयार होगा नाष्टा और थोड़ा साम इसमें धनिया काट के डाल देंगे दोबड़ी चमच हम इसमें डालेंगे कॉन फ्लोर आप चाहे तो मैदा हो आपके घर में मैदा भी डाल सकते हैं अरा में बहुत मश्चर होता है तो उसी से ये अच्छे से डो बन के तयार हो जाएगा देखे बिल्कुल परफेक्टली बन गया है तो चलिए थोड़ा सा हातों पे कुकिंग ओयल लगाएंगे सर्चो का तेलो भी लगा सकते हैं बहुत बढ़िया रहता है बस एक निम्बू के गो कोई सीजन में इतने गर्मी लगती है किचन में तो यह फट से बनके तयार हो जाती है। देखने में बहुत सुंदर लगती है समोसे क कहोई का स्वाद लेना है बच्चों को अब बडो को सभी को तो बिलकुल बनाके तयार करिए देखिए सारा नाष्टा बनाके मैंने एक बारी तयार कर लिया है और हम गरम गरम तेल यह ने फ्राइब करेंगे गैस का फ्ले में लोटू मेडियम रखेंगे जब हम इसमें यह नाष्ता डालेंगे और दोस्तों आप से छोटी सी रिक्वेस्ट अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीस लाइक सस्क्राइब और शेयर कर बस पूरी की पूरी प्लेट चट कर जाएगा समी से बिल्कुल हाई फ्लेम पर यानि तेज गैस पर नहीं पकाएंगे फ्राइब करेंगे नहीं तो यह अंदर से कच्छी रह जाएंगे और बाहर से फ्राइब हो जाएंगे लोटू मीडियम ही रखेगा गैस का फ्लेम और गोल्डन फ्राइब हो गई है बड़ी ऐसे तो हम इने डिसाउट कर लेते निकाल लेते हैंगे एक साथ सारा नाश्ता बनाईए और फिर उसे फटा-फट से फ्राइब कर लीजिए आपका टाइम भी बचेगा घर में सब को खाने के लिए भी बहुत जादा पसंद आएगा बच्चों को बहुत जादा पसंद आएगा बच्चों को आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं बिल्कुल हेल्दी है कोई नुकसान नहीं बड़ी असा नाश्ता बनके तयार हो गया है चलिए मैं इसे आपको तोड़के भी दिखाती हूँ देखिए देखने में है न कितना लाजवाप सा और टैम्टिंग और सुन्दर सा मज़ा आगे एकदम वाओ तो बनाइए खिलाइए और मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाए दोस्ते